आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो सवाल यहाँ पे कह रहा है write the probable differences in eating habits of Homo habilis and Homo erectus यानी कि जो हमारे Homo habilis थे और जो हमारे हमारे Homo erectus थे, उन दोनों की जो ईटिंग हैबिट्स थी, उनके बीच में प्रोबेबल क्या डिफरेंस हो सकता था, हमें उसके बारे में यहाँ पे करनी है बात। सबसे पहले आपको बता देता हूँ, ये जो हमारे Homo habilis और जो Homo erectus है, आखिरकार ये क्या है? तो हमारी ये जो बात हो रही है, वो हो रही है इवोल्यूशन ऑफ़ मैन हाँ जी, जो हम ह्यूमंस का इवोल्यूशन हुआ है, उसके बारे में बात चल रही है। आपको पता ही है, हम जो ह्यूमंस का जीनस है, वो हमारा जीनस क्या है? वो जीनस है हमारा होमो। तो यहाँ पे बात कैसी हो रही है? Homo habilis Homo erectus यानी कि ये हमारे ह्यूमंस की ही बात चल रही है। तो हमारा जैसे जैसे टाइम बढ़ता गया, हमारे जो ह्यूमंस हैं वो इवोल्यूट होते गए। तो यहाँ पे मैंने एक राइट साइड में एक इमेज लगा रखी है। एक हमारी ब्रीफ सी इमेज है जो आपको बता रही है आखिरकार जो हमारा इवोल्यूशन हुआ मैन का, वो किस प्रकार से हुआ। तो सबसे पहले हमारे क्या देख रहे हैं यहाँ पे? ऑस्ट्रेलोपिथेकस, उसके बाद आते हैं हमारे Homo habilis, फिर Homo erectus, then Homo neanderthalensis and then comes Homo sapien sapien. जो हमारी Homo sapien sapien है, ये सबसे ज़्यादा एडवांस्ड फॉर्म है हमारी करंट एरा की। हाँ जी, ये करंट एरा की वाली हमारी पोजीशन है। हमें यहाँ पे लेकिन किसकी बात करनी है? हमें बात करनी है Homo habilis और Homo erectus के बीच में। अब देख लेता हूँ, जो हमारे Homo habilis थे, ये कुछ हमारे 2.3 मिलियन ईयर अगो पहले देखने को मिलते थे। हाँ जी 2.3 मिलियन ईयर अगो या फिर 23 लाख साल पहले 23 लाख साल पहले हमें ये देखने को मिलते थे Homo habilis. वहीं अगर बात करूँ Homo erectus का, तो ये हमें देखने को मिलते थे 19 लाख साल पहले, यानी कि 1.9 मिलियन ईयर अगो ये हमें देखने को मिलते थे। तो ये तो मेरी बात हो गई टाइम स्केल पे आखिरकार ये हमें कब देखने को मिलते थे। जो Homo habilis थे उसी से हमारे Homo erectus आए थे। बात करूँ लेकिन यहाँ पे हमें जो मेन डिफरेंस की बात करनी है वो है हमारा ईटिंग हैबिट्स। तो ईटिंग हैबिट्स क्या है बता देता हूँ आपको। जो हमारे Homo erectus थे, माना जाता है कि वो थे हमारे मीट ईटर। हाँ जी, यानी कि ये थे हमारे कार्निवोर, ये हमारे मीट को खाया करते थे। वहीं अगर बात हो रही है habilis की, यानी कि Homo habilis की, तो माना जाता है जो हमारे Homo habilis थे वो मीट नहीं खाते थे। हाँ जी, वो मीट का सेवन नहीं करते थे, नॉट अ मीट ईटर. तो ये हमारा एक प्रोबेबल डिफरेंस है किसके बीच में, हमारे Homo erectus और Homo habilis के बीच में, based on their eating habits. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।